Hello everyone, today we will be doing the most easiest topic in the GK. It is nickname for famous personality. तो ये सबसे इजी टॉपिक है, आपको इसको लर्न करने के लिए थोड़ा सा भी एफर्ट्स नहीं डालना होगा। जस्ट सिंपली जो मैं बता रही हूँ वो चीज़ें सुन लीजिए। सिंपल है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे एक क्वेश्चन ज़रूर ही आता है, जैसे पिछले साल ही हमने देखा था नेपोलियन का निकनेम पूछा गया था, उससे पहले हिटलर का निकनेम पूछा गया था, और इसमें कुछ कुछ निकनेम तो ऐसे भी होंगे जो आपको पहले से पता होगा। तो इस सेशन की मदद से आपको सारे निकनेम्स जो हैं वो एक जगह पे मिल जाएंगे and you will be able to recall all the nicknames. We will start with Mahatma Gandhi. तो महात्मा गांधी का निकनेम है फादर ऑफ नेशन, ठीक है, राष्ट्रपिता हिंदी में बापू बोलते हैं इनको, महात्मा बोलते हैं। इनका नाम आपको पता है ना, महात्मा गांधी इनका नाम नहीं है, इनका पूरा नाम क्या है? मोहनदास करमचंद्र गांधी। लेकिन इनको महात्मा का टाइटल मिला हुआ है, ठीक है। इनको महात्मा का टाइटल किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस जी जो थे उन्होंने इनको सबसे पहले महात्मा बोला था, ठीक है, फादर ऑफ नेशन उन्होंने ही इसको बोला था। और इनको सेंट ऑफ साबरमती के नाम से भी जाना जाता है। तो ये तीन चार निकनेम जो है इनके आप याद रखना, इसमें से सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है? Father of nation. तो महात्मा गांधी हो गए या ऐसे जो एमिनेंट पर्सनालिटीज़ है, और महात्मा गांधी और ऐसी कुछ फेमस पर्सनालिटीज़ आप देखोगे जो कि बहुत ही रिपीटेटिव है। जैसे अभी हमने क्रेमेटोरी किया था, उसमें भी महात्मा गांधी की क्रेमेटोरी थी। हिस्ट्री के सेशन में भी हमने महात्मा गांधी जी के बारे में पढ़ा था। तो ये रिपीटेटिव आते हैं जो ऐसे पर्सनालिटीज़, इनका कहीं ना कहीं हमें पता ही होता है कि इनके निकनेम क्या है और इन्होंने क्या-क्या काम किए हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं खान अब्दुल गफ़ार खान की। इनका निकनेम है फ्रंटियर गांधी एंड बादशाह खान। ये बहुत ही दोनों इंपॉर्टेंट नेम है, ठीक है। ये है खान अब्दुल गफ़ार खान। इनका जो निकनेम है फ्रंटियर गांधी, वो अमीर चंद बोमवाल जो है इनके क्लोज एसोसिएट, उन्होंने इनको दिया था। एंड इनका एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि ये पहले ऐसे पर्सन हैं जो नॉन इंडियन है, बट इनको भारत रत्न मिला हुआ है। तो खान अब्दुल गफ़ार खान के बारे में आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है और साथ में इनका निकनेम। अगर आप नोट कर रहे हैं चीज़ों को तो आप जस्ट नो इनका जो निकनेम है उसी को नोट करिए और साथ में कुछ अगर आपको इंपॉर्टेंट लग रहा है तो वो लिख लीजिए, नहीं तो आपको इसका पीडीएफ तो मिल ही जाएगा, तो आप अपनी स्टडी मटेरियल से जस्ट एक बार इन चीज़ों को पढ़ लेना। नेक्स्ट हम बात करते हैं वाल्मीकि की। वाल्मीकि को आदि कवि के नाम से जाना जाता है। इनको लाल बेग या बाला शाह के नाम से भी जाना जाता है। इनको सेलिब्रेट किया जाता है as a harbinger poem in Sanskrit. तो संस्कृत लिटरेचर के इनको एक हार्बिंजर पोएम पोएट माना जाता है। हार्बिंजर क्या होता है? इसका मतलब होता है फोर टेलर या जो मतलब फ्यूचर की कोई बात बताए, ठीक है, उसको हार्बिंजर बोला जाता है। और ये भी माना जाता है कि वाल्मीकि जो है इन्होंने ही पूरी रामायण को कंपोज किया है, लिखा है लॉर्ड ब्रह्मा के आशीर्वाद से, ठीक है। तो वाल्मीकि और इनका निकनेम क्या है? आदि कवि।
अगला है नागार्जुना। इनको बोला जाता है आइंस्टाइन ऑफ इंडिया। नागार्जुन को मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुद्धिस्ट फिलोसोफर भी माना जाता है। ऐसा क्वेश्चन भी काफ़ी एग्जाम में आया है कि सबसे इम्पॉर्टेंट बुद्धिस्ट फिलोसोफर कौन है, तो वो है नागार्जुना। जो मेन रीज़न है जिसकी वजह से इनको ये टाइटल मिला है आइंस्टाइन वाला, वो यही है कि इन्होंने अपनी फिलॉसफी में थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी की बात की थी, ठीक है। वही चीज़ यहाँ लिखी है, the main reason to which he has been attributed to the title of Einstein is that his philosophies on theory of relativity. Theory of relativity पे काफ़ी सारी इन्होंने फिलोसफीज दी है, उसी की वजह से। नेक्स्ट है सलीम अली। इनका निकनेम है bird man of India. Bird man of India के नाम से जाने जाते हैं, क्यों? क्योंकि ये पहले ऐसे पर्सन थे जिन्होंने पूरे इंडिया में एक सिस्टमैटिक बर्ड सर्वे कंडक्ट करवाया था। उसके बाद से कंडक्ट करवाने के बाद इन्होंने बहुत सारी किताबें भी लिखी और इनकी वजह से स्टडी ऑफ बर्ड जो है इंडिया में काफ़ी पॉपुलर हुआ। अब यहाँ पे टर्म दिया है ऑर्निथोलॉजी, तो ऑर्निथोलॉजी मतलब क्या होता है? स्टडी ऑफ बर्ड्स। तो आपको ये टर्म भी याद रखना है, ठीक है। इनके नाम पे बहुत सारे bird sanctuary and national park भी है, तो कहाँ कहाँ पे है देख लीजिए। सलीम अली बर्ड सेंचुरी है गोवा में, सलीम अली नेशनल पार्क है जे एंड के में, और बरेला झील सलीम अली बर्ड सेंचुरी है बिहार में। तो ये तीन, दो बर्ड सेंचुरी और एक नेशनल पार्क इनके नाम पे रखा हुआ है इनको ऑनर करने के लिए। तो ये तीन चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए, ओके। नेक्स्ट है लाल बहादुर शास्त्री। इनका निकनेम है मैन ऑफ पीस, ठीक है। इनको ये टाइटल जो है मैन ऑफ पीस ये दिया गया था इसलिए बिकॉज ये हमेशा पीस के पाथ पे चलते थे इंस्टेड ऑफ एग्रेशन। जैसे गांधी जी को बोलते हैं ना मैन ऑफ नॉन वायलेंस, उसी तरीके से इनको मैन ऑफ पीस बोला जाता है। गांधी जी हमेशा नॉन वायलेंस के लिए जाते थे कि हमें झगड़ा लड़ाई नहीं करनी है, तो ये भी इसी तरीके से करते थे कि हमें हर चीज़ जो है शांति से हो जानी चाहिए। इन्होंने एक स्लोगन दिया था, काफ़ी पॉपुलर स्लोगन है, जय जवान जय किसान। इसका मतलब है hail the soldier hail the farmer, ये इंग्लिश में बोला जाता है, ठीक है। सो, इनसे जो एसोसिएटेड है ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि इन्होंने ये वाला स्लोगन दिया था। स्लोगन हो गए, मोटोज़ हो गए, जो मैंने आपको करवाया है डिफेंस ऑफ इंडिया वाले वीडियो में, तो उसमें मैंने आपको काफ़ी सारे मोटोज़ करवाए हैं। फिर ऐसे स्लोगन होते हैं जो कुछ ऐसे एमिनेंट पर्सनालिटीज़ ने दिए होते हैं, तो ये क्वेश्चंस भी कभी-कभी आ जाते हैं, ओके। अगला है राजा राम मोहन रॉय। इनका निकनेम है राजा और the morning star of India, renaissance या फादर ऑफ इंडियन रेनेसेंस। तो ये तीन इनके निकनेम हैं, ठीक है। राम मोहन रॉय जो है इनको मेकर ऑफ मॉडर्न इंडिया भी बोला जाता है। इन्होंने सती को अबॉलिश करने के लिए बहुत सारे कैंपेन्स किए थे, कास्ट सिस्टम को हटाने के लिए और वुमेंस को राइट देने के लिए भी काफ़ी काम किया था, ठीक है। तो इनको सती के अबॉलिशन से भी एसोसिएट किया जाता है, ये एक और इनका इम्पॉर्टेंट पॉइंट है।
जो इनको राजा का टाइटल है वो अकबर टू ने दिया था। अकबर टू एक मुगल एम्परर थे। तो राजा टाइटल इनके नाम के आगे जो राजा लगा है ना, इनका नाम सिर्फ राम मोहन रॉय है और ये टाइटल अकबर ने दिया था। ओके, नेक्स्ट है जवाहरलाल नेहरू। इनका निकनेम है चाचा और पंडित जी। तो चाचा क्यों बोलते हैं ये आप सबको पता होगा। इन्हीं के बर्थडे के दिन क्या होता है, चिल्ड्रंस डे। इनको बच्चे बहुत पसंद थे और बच्चे इनको चाचा कह के पुकारते थे, इसलिए इनका निकनेम था चाचा। तो नेहरू को चाचा कैसे बुलाने लगे, because he was fond of children और ये बहुत सारे बच्चों से मिलते थे, तो चाचा इनको बच्चे प्यार से पुकारते थे। पंडित जी इनका नाम कैसे पड़ा, क्योंकि ये कश्मीरी पंडित कम्युनिटी जो है वहाँ से या उनके रूट्स वहाँ से बिलोंग करते थे, तो इनको इसलिए पंडित जी कह के भी बुलाते थे। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू। अगला है दयानंद सरस्वती। दयानंद सरस्वती को Martin Luther King of India बोला जाता है। ठीक है, दयानंद सरस्वती एक इंडियन फिलोसोफर थे, सोशल लीडर थे और फाउंडर थे आर्य समाज के। इनका मेन जो है आप इसी से एसोसिएट करना, बिकॉज ये क्वेश्चन आता है who was the founder of Brahmo Samaj, who was the founder of Arya Samaj, तो ये आपको पता होना चाहिए। दयानंद सरस्वती जो है इन्होंने ही एक इम्पॉर्टेंट सेइंग या स्लोगन दिया था, गो बैक टू वेदा। ये यहाँ पे मेंशन नहीं है तो आप प्लीज़ नोट डाउन कर लो इसको। गो बैक टू वेदा जो है ये दयानंद सरस्वती ने दिया था। ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा प्रीचिंग करते थे और विजडम एक्वायर करते थे, इसलिए इनका नाम मार्टिन ल्यूथर ऑफ इंडिया रख दिया गया। नेक्स्ट है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इनको बोला जाता था देश रत्न एंड अजात शत्रु। गांधी जी ने इनको नाम दिया था अजात शत्रु का। एंड अजात शत्रु मतलब होता है जिसका कोई भी दुश्मन ना हो, कोई भी एनिमी ना हो। ठीक है, इन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस ज्वाइन किया इंडिपेंडेंट मूवमेंट के दौरान एंड उसी टाइम ये काफ़ी इमर्जेंट लीडर बने वहाँ के, स्पेशली बिहार और महाराष्ट्र वाले रीजन के। इनके बारे में एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए, वो क्या है, सुपरलेटिव का क्वेश्चन है ये। ये फर्स्ट प्रेसिडेंट थे इंडिया के। ठीक है, अगला है सुभाष चंद्र बोस। इनको नेताजी के नाम से जाना जाता था एंड पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स के नाम से भी जाना जाता था। 1942 में इनको नेताजी का टाइटल मिला जब ये जर्मनी में इंडियन सोल्जर्स का इन्होंने ग्रुप फॉर्म किया था आज़ाद हिंद फौज के नाम से। इनके ऊपर एक बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज आपको मिल जाएंगी। ऐसे जो पर्सनस हैं इसके ऊपर आप देखा करो तो आप हिस्ट्री वगैरह को ना अच्छे से थोड़ा समझ पाओगे। गांधी जी पे भी आपको काफ़ी सारी डॉक्यूमेंट्रीज मिल जाएंगी एंड जो भी ऐसे मेजर लीडर्स थे कहीं ना कहीं आपको इनका रेफरेंस मिल जाएगा। तो आप देखते ही हो तो ऐसी मूवीज़ देखा करो जिससे आपका एजुकेशन में भी हेल्प हो, राइट।
अभी आपको ये भी पता है कि जब फ्रीडम की फाइट चल रही थी हमारी, तब नरम दल एंड गरम दल दो ऐसे दल भी बन चुके थे। तो गरम दल के ये नेता माने जाते थे। तो इनके आइडियोलॉजी जो थे वो महात्मा गांधी से उतने मिलते नहीं थे, लेकिन फिर भी बोस जो है वो महात्मा गांधी को फादर ऑफ नेशन के नाम से एडमायर करते थे। तो इसलिए महात्मा गांधी जी ने उनको पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स का नाम दिया था। बोस का एक बहुत ही फेमस स्लोगन है, यहाँ पे मैंने मेंशन किया है, तो आप इसको नोट कर लेना, give me blood and I shall give you freedom. तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये हिंदी का होता है, लेकिन जब इसको कन्वर्ट कर देते हैं, बिकॉज अब हर चीज़ें हमें इंग्लिश में पढ़नी होती है, तो कन्वर्ट करके ये, ये हो जाता है, ठीक है। और जय हिंद का नारा इन्होंने ही दिया था। तो ये दो इम्पॉर्टेंट नारे हैं जो इन्होंने दिए थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं Mother Mary Teresa. Mother Teresa के नाम से जानी जाती है, तो इनको मदर या सेंट ऑफ गटर, मदर आपसे कोई नहीं पूछेगा मदर किसका निकनेम था, तो आप, आपको ऐसे समझ भी नहीं आएगा, ठीक है। सेंट ऑफ गटर के नाम से ये जानी जाती थी। एक कैथोलिक नन एंड मिशनरी थी। तो अल्बेनियन इंडियन रोमन थी ये, तो इंडियन नहीं थी, आपको ये सबको पता ही होगा, बट इंडिया में आई और इंडिया के लोगों के काफ़ी इन्होंने उनके लिए काम किया था। आज जो कोलकाता के नाम से जाना जाता है, तो कलकत्ता में ये आई थी उस टाइम। बहुत सारे अवार्ड्स एंड ऑनर दिए गए हैं, जैसे कि Nobel peace prize Bharat Ratna इनको मिला है। देन एक और अवार्ड है ऑर्डर ऑफ द स्माइल, वो भी इनको मिला है। और इनके ऊपर काफ़ी सारी बुक्स भी लिखी गई है। अब कोई भी ऐसे जो पर्सनस होते हैं अगर उनके ऊपर कुछ लिखता है तो ज़रूरी नहीं है अच्छी बातें ही लिखी जाए। अगर गांधी जी का भी आप देखोगे तो उसमें भी लोगों की तरफ से आप दो बातें सुनोगे कि कोई बोलेगा नहीं वो बहुत ही अच्छे थे, कोई बोलेगा नहीं उन्होंने ये ये चीज़ें गलत की है। तो उसी तरीके से मदर टेरेसा का भी है, इनके ऊपर भी इस टाइप के बहुत सारे क्रिटिक्स बुक भी आपको मिल जाएंगे जहाँ पे लोगों ने तो इनके ऊपर बहुत सारे एलिगेशंस लगे हैं, जैसे कि ये जो भी डोनेशन इनको चैरिटी में पैसे मिलता था वो इसका प्रॉपर यूज़ नहीं करती थी। देन ये लोगों को हेल्प करने से ज़्यादा उनको क्रिश्चियनिटी में टर्न करने के लिए मोटिवेट करती थी। देन और भी इस टाइप के आप देखोगे कि बहुत सारे इनके ऊपर एलिगेशंस लगे हुए हैं। Next is Sardar Vallabh Bhai Patel. इनका निकनेम क्या है सबको पता है, स्ट्रॉन्ग या आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं या बिस्मार्क ऑफ इंडिया के नाम से भी जाने जाते हैं। पटेल जो हैं इन्होंने जितने भी प्रिंसली स्टेट्स हैं इंडिया के उन सबको परस्यू किया था और उनको जोड़ा था, इंडिया बनाया, ठीक है। उन्होंने कमिटमेंट किया था कि जो नेशनल इंटीग्रिटी है वो एक न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री की वो अनकॉम्प्रोमाइज्ड रहेगी और हमारा कंट्री जो है वो मतलब ऐसे इकट्ठा रहेगा। तो, तो ये चीज़ आपको थोड़ा बहुत तो पता ही होगा कि इंडिया में बहुत सारे अभी भी कितने सारे स्टेट्स हैं और सब में अलग-अलग लैंग्वेजेस बोली जाती है, हर किसी का कल्चर अलग है। तो जब इंडिपेंडेंस हुआ था हमारा तो तब के टाइम भी ऐसे था। जम्मू एंड कश्मीर का जो है यही तो सीन था ना कि उस टाइम जो उनके राजा थे वो ना ही पाकिस्तान के साथ मिले थे ना ही इंडिया के साथ।
इसलिए उसके पास अपना अलग से आर्टिकल था जिसको अबॉलिश किया गया, आर्टिकल 370। तो इन्होंने सारे प्रिंसली स्टेट्स को एक साथ जोड़ा था, तो इसीलिए इनको ये टाइटल मिला है, ठीक है। और साथ ही साथ ये फर्स्ट डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर भी थे इंडिया के, सो ये भी इनका एक इम्पॉर्टेंट पोजीशन है जो आपको पता होना चाहिए। देखो एक ये क्वेश्चन भी आता है बहुत बच्चों की तरफ से कि आप मैम इतने सारे जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बताते हो उसको भी याद करना है क्या? तो नहीं, ये चीज़ें मैं आपको क्यों बताती हूँ बेटा, ताकि आप उस पर्सन से कुछ एसोसिएट कर पाओ। अगर मैं बोलूँ सरदार वल्लभ भाई पटेल तो आपके दिमाग में क्या आता है? अभी इनका स्टैचू आएगा सबसे पहले, इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया बोला जाता है, ये फर्स्ट डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे। तो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है आपको वो दिमाग में रहना चाहिए। इसीलिए हम किसी भी पर्सन के बारे में पढ़ते हैं तो निकनेम का सेशन था, मैं सिंपली आपको बता देती ना कि Sardar Vallabh Bhai Patel strong man of India, चलो नेक्स्ट। नहीं, लेकिन मैं उसके बारे में थोड़ी थोड़ी चीज़ें इसलिए बता रही हूँ ताकि जब आप एक किसी पर्सन के बारे में पढ़ रहे हो तो आप उसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी जान लो, ठीक है। और इसी तरीके से आप देखोगे जैसे ये है कहीं ना कहीं रिपीट होते रहते हैं और आप पढ़ते रहोगे पढ़ते रहोगे सुनते रहोगे तो आपको ये सारी चीज़ें याद हो जाएगी, आपको पर्पसली याद भी नहीं करना पड़ेगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं रविंद्रनाथ टैगोर की। इनको विश्व कवि, कवि गुरु एंड गुरुदेव के नाम से जाना जाता है। रविंद्रनाथ टैगोर जो है इनको अवार्ड मिला था नाइटहुड का, ब्रिटिश किंग जो है जॉर्ज वी उनके तरफ से, ठीक है। नाइटहुड का अवार्ड मतलब क्या कि नाम के आगे सर लग जाएगा, जो भी नाइट्स होते थे उनके नाम के आगे सर लगता था। आज तो हम किसी को भी सर एंड मैम बोलते हैं, तो ये एक ऑनर हुआ करता था उस ज़माने में। 1919 में जब जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ तो इन्होंने अपना टाइटल जो है वो छोड़ दिया। उन्होंने बोला कि जैसे आजकल क्या होता है, अवार्ड्स अगर किसी को दिया जाता है और फिर कुछ गलत होता है तो वो लोग वो अवार्ड्स को वापस कर देते हैं प्रोटेस्ट करने के लिए, ये चीज़ें गलत हुई है तो वो ऑर्गेनाइजेशन उसके बारे में कुछ बोले, तो ऐसे लोग अपना अवार्ड वापस करके दिखाते हैं अपनी नाराज़गी। तो उसी तरीके से इन्होंने अपना टाइटल छोड़ दिया था। रविंद्रनाथ टैगोर जो हैं इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला है लिटरेचर में, और इन्होंने नेशनल एंथम लिखा है इंडिया का और बांग्लादेश का। मतलब इन्होंने लिखा था और वो नेशनल एंथम बाद में बना है, ऐसा नहीं कि पर्पसली उन्होंने नेशनल एंथम के लिए ही लिखा था, ठीक है। तो जन गण मन जो है हमारा इंडिया का वो इन्होंने ही लिखा है, और अमार सोनार बांग्ला जो है बांग्लादेश का वो भी इन्होंने ही लिखा है। तो लिटरेचर में नोबेल प्राइज़ मिला है, इससे याद रख लो कि लिटरेचर वर्क बहुत ज़्यादा करते थे, पोएम वगैरह बहुत ज़्यादा लिखते थे, इसलिए इनको कवि गुरु बोला गया है, और लिटरेचर से है तो इनको गुरुदेव बोला गया है, ठीक है। ऐसे इसका नाम याद रख लो। नेक्स्ट इज बांकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। इनका निकनेम है साहित्य सम्राट। बंगाल के ये राइटर थे, पोएट थे और जर्नलिस्ट थे, जिन्होंने स्टैंडर्ड एंड मॉडर्न वे में बंगाली लिटरेचर को प्रोज किया, मतलब दिखाया लोगों के सामने, फ्रिक्शन नॉन फ्रिक्शन वाली जो चीज़ें हैं ये सब इन्होंने बताया लोगों को, ठीक है। इनको साहित्य सम्राट मतलब एम्परर ऑफ लिटरेचर बंगाल में या बंगाली में बोला जाता है। इंडिया का जो नेशनल सॉन्ग है वंदे मातरम, वो इनकी नॉवल से ही लिया गया है। कौन सी नॉवल? आनंद मठ। तो आनंद मठ नॉवल से हमारा national song, national song, national anthem में कंफ्यूज नहीं होना, ये मैंने आपको करवाया हुआ है, ठीक है। इसलिए कभी भी क्वेश्चन आता है उसको अच्छे से पढ़ने के लिए आपको बोला जाता है। कुछ ऐसी चीज़ें होती है ना, वहाँ पे आप ठीक से नहीं पढ़ोगे, जल्दी से मार्क करके आ जाओगे तो गलत हो जाता है। सो नेशनल सॉन्ग किसने लिखा है? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। नेक्स्ट है चाणक्य। इनका निकनेम है माकियावेली ऑफ इंडिया। अभी देखो ऐसे जो नाम आ रहे हैं ना, जो भी इंडियन है उनका किसी आ, मतलब फॉरेनर के ऊपर निकनेम दिया हुआ है, इसके ऊपर बहुत कंट्रोवर्सीज भी चलती रहती है। सो ये आपको लिख कर लेना है, लेकिन साथ साथ याद रखना इनको कौटिल्य और विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। और इनका इंपॉर्टेंट वर्क क्या है, इन्होंने अर्थशास्त्र लिखी है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चाणक्य को इंडियन मैकियावेली क्यों बोला जाता है? क्योंकि इन्होंने जो पॉलिटिकल प्रैग्मेटिज्म लिखा है, मतलब जो भी अर्थशास्त्र और जो भी पॉलिटिक्स के ऊपर चीज़ें लिखी है, सिमिलर है मैकियावेली के वर्क से। अगला है इंदिरा गांधी। इनको आयरन लेडी ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था। 1917 में इन्होंने एक वॉर लेड किया था और तब इंदिरा गांधी को only man in the cabinet के नाम से भी जाना जाता था, या मतलब रेफ़र किया जाता था। मतलब बाकी जितने भी मैन थे कैबिनेट में उन सब में इतना करेज नहीं था कि वो उस वॉर को लेड कर पाए, लेकिन इंदिरा गांधी ने लेड किया, इसीलिए ऐसा इनको बोला जाता था, ठीक है। वेस्टर्न प्रेस जो थे, मैंने पहले भी आपको बताया था, आयरन लेडी ऑफ इंडिया या लेडी ऑफ मिलेनियम इनको बोलते थे। वेस्टर्न प्रेस में आप देखोगे तो इनका काफ़ी इन्फ्लुएंस रहता था, ठीक है। नेक्स्ट इज सरोजिनी नायडू। इनका nickname Nightingale of India and Bharat Kokila. अब यहाँ पे कंफ्यूजन होती है कि nightingale of India Lata Mangeshkar को बोलते हैं कि सरोजिनी नायडू को बोलते हैं। तो नाइट एंगल ऑफ इंडिया दोनों को ही बोला जाता है, दोनों को अलग अलग रीज़न से बोला जाता है। सरोजिनी नायडू तो पॉलिटिक्स में भी थी और ये पोएट भी थी, ठीक है। तो महात्मा गांधी जी ने उनको ये नाम दिया था नाइट एंगल ऑफ इंडिया, ठीक है। इनको बोला जाता है भारत कोकिला, पर लता मंगेशकर को बोला जाता है स्वर्ण कोकिला, ठीक है, क्योंकि वो गाना गाती थी। तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने इनको भारत कोकिला बोला और महात्मा गांधी ने इनको नाइट एंगल ऑफ इंडिया बोला, ओके। नेक्स्ट है चित्तरंजन दास। इनका निकनेम है देश बंधु। अभी ऐसे बहुत आएंगे देश बंधु, दीन बंधु, तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। Desh Bandhu is of C R Das, Chittaranjan Das. कौन थे ये? इंडियन फ्रीडम फाइटर थे, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे, लॉयर थे और इंडिपेंडेंट मूवमेंट में इन्होंने स्वराज पार्टी या इंडिपेंडेंट पार्टी के एक फाउंडर लीडर थे ये। ये पार्टी तब फॉर्म हुई थी जब ब्रिटिशर्स इंडिया में थे, तभी तो इंडिपेंडेंस की ज़रूरत थी ना, सो तब इन्होंने स्वराज पार्टी जो है फॉर्म किया था। देशबंधु की जगह अगर आपको फ्रेंड ऑफ नेशन दिखा तो भी यही है, ठीक है। इंग्लिश में देशबंधु को फ्रेंड ऑफ नेशन बोलेंगे। नेक्स्ट है लॉर्ड रिपॉन। ये कौन थे? ये former governor general of India रहे हैं। फॉर्मर मतलब पुराने, ठीक है, तो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया रहे हैं एक टाइम पे। इनका निकनेम है father of local self government. Okay, father of local self government. ऐसा माना जाता है कि इंडियंस जो है उनको पहला फ्रीडम का टेस्ट, मतलब सबसे बार थोड़ी सी अगर फ्रीडम उनको पता चली कि क्या होता है तो वो इन्हीं की वजह से पता चली, क्योंकि इन्होंने लोकल सेल्फ हेल्प गवर्नमेंट 1882 में लाया था या ग्रांट किया था, उसके वजह से। वॉइस रॉय भी रहे हैं ये इंडिया के, तो जितने भी वॉइस रॉय थे एंड गवर्नर जनरल थे वो मैंने आपको करवाया है। साथ में स्टडी मटेरियल में इसका आपको लिस्ट भी मिलेगा, तो वो आपको हिस्ट्री के हिसाब से भी पढ़ना है, वो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। अभी नेक्स्ट जो है ये तीन एक ही जैसे हैं, इसलिए मैंने इसको एक साथ डाल दिया। क्या है? बिहार केसरी, पंजाब केसरी और आंध्र केसरी। तो इनको इसलिए नाम ऐसा मिला है, केसरी मतलब होता है, केसरी एक तरीके से लॉयन के लिए बोला जाता है, और इनके आगे जो स्टेट के नाम है वो इसलिए है क्योंकि उन्होंने उस रिस्पेक्टिव स्टेट के लिए काम किया है। सो, सबसे पहले है प्रकाशम पंतुलु, ठीक है, ये यहाँ पे इनकी इमेज लगी हुई है, तो इनको आंध्र केसरी बोला जाता था। ये बेसिकली एक इंडियन पॉलिटिशियन थे एंड फ्रीडम फाइटर थे, चीफ मिनिस्टर रहे थे ये मद्रास प्रेसिडेंसी के, ठीक है, मद्रास प्रेसिडेंसी के। उसके बाद ये पहले चीफ मिनिस्टर बने न्यू आंध्र स्टेट के। सो, इन्होंने ही मद्रास स्टेट में पार्टीशन करवाया था और आंध्र प्रदेश बना, तो इसलिए इनको आंध्र केसरी बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है लाला लाजपत राय, तो इनको पंजाब केसरी या द लॉयन ऑफ पंजाब के नाम से जाना जाता था। सो ये एक इंडियन ऑथर थे, फ्रीडम फाइटर थे, पॉलिटिशियन थे और इंडियन इंडिपेंडेंट मूवमेंट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल इन्होंने प्ले किया है। यहाँ पे तो ये पंजाब केसरी के साथ मैंने आपको लगा दिया। इनका एक तीन का ग्रुप था, लाल बाल पाल, उधर से भी आपको इनको याद रखना है। लाल से लाला लाजपत राय, बाल से है बाल गंगाधर तिलक और पाल से है बिपिन चंद्र पाल। तो वो भी आपको तीनों पता होना चाहिए। लाल बाल पाल ये था और यहाँ केसरी केसरी है तो यहाँ पे तीनों इसीलिए साथ में लिखा है, ठीक है। इन्होंने भी एक इम्पॉर्टेंट सेइंग दी थी, इन्होंने बोला था that every blow that hurled on my back will be a nail in the coffin of British Empire. तो जब ये ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट प्रोटेस्ट कर रहे थे तो इनको बहुत ही बुरी तरीके से ब्रिटिशर्स ने लाठी से मारा था, ठीक है। तो इसीलिए इन्होंने ये सेइंग बोला था कि जो भी वो मेरे को मार रहे हैं वो एक एक उनके कॉफिन पे कील जैसा है। और नेक्स्ट है श्री कृष्ण सिन्हा, जिनको बिहार केसरी के नाम से जाना जाता है। इनको श्री बाबू के नाम से भी जाना जाता है। ये फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थे बिहार के।
साथ ही ये फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ बिहार भी रह चुके हैं। नेक्स्ट है बाल गंगाधर तिलक, इनको लोकमान्य के नाम से जाना जाता था। तिलक जो है ये पहले लीडर माने जाते हैं इंडियन इंडिपेंडेंट मूवमेंट के। ब्रिटिश जो थे वो भी इनको father of the Indian unrest बुलाते थे। इनको लोकमान्य का टाइटल मिला, इसका मतलब होता है accepted by the people as their leader, मतलब सारे लोग इनको अपना लीडर मानते थे, ठीक है। महात्मा गांधी ने इनको बोला था the maker of modern India. Modern India जो है उनके मेकर इनको बोला था। इनका एक इंपॉर्टेंट सेइंग है, वो है Swaraj is my birth right and I will have it. Hindi में स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसको लेके रहूँगा। इसको आप नोट डाउन कर लो, यहाँ पे मेंशन नहीं है। नेक्स्ट is C N Annadurai, इनका निकनेम था अन्ना। ये पॉलिटिशियन थे, चीफ मिनिस्टर ऑफ तमिलनाडु भी रहे थे कुछ दिनों के लिए और लास्ट चीफ मिनिस्टर थे मद्रास स्टेट के। तो मद्रास जो स्टेट था उसी में से डिवीजन हुआ है ये तमिलनाडु और इसका आंध्र प्रदेश का। एंड बाद में आपने देखा आंध्र प्रदेश से, अ, तेलंगाना बना, ठीक है। नेक्स्ट है जगजीवन राम, जिनको बाबूजी के नाम से जाना जाता था। तो ये भी एक इंडियन इंडिपेंडेंट एक्टिविस्ट थे एंड पॉलिटिशियन थे बिहार से। इन्होंने एक फाउंडेशन भी स्टार्ट की थी, all Indian depressed classes league, जो अनटचेबिलिटी, अ, को लेकर काम करते थे, ठीक है, कि उन लोगों को कैसे इक्वालिटी प्रोवाइड करवानी है, ठीक है। तो जगजीवन राम, इनको बाबूजी के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है भगत सिंह, इनको शहीद आज़म बोला जाता था या शहीद, ठीक है। तो शहीद भगत सिंह जो है ये एक सिंबल बन गए थे पूरे यूथ ऑफ इंडिया के लिए, जिन्होंने अपने करेज शो किया और इतना प्यार शो किया अपने कंट्री के टूवर्ड्स। इनको टाइटल दिया गया था शहीद आज़म का इंडिया के लोगों की तरफ से ही, क्योंकि उन्होंने इंडिया के लिए सैक्रिफाइस किया था। इनकी एक इम्पॉर्टेंट सेइंग है साम्राज्यवाद का नाश हो। तो ब्रिटिश की जो साम्राज्य थी उसके लिए ये मेंशन कर रहे थे या बोल रहे थे कि उसका नाश हो, ठीक है। इनका एक बहुत ही नोटेबल वर्क भी है, मतलब बुक है why I am an atheist. ये बुक काफ़ी बार अलग-अलग एग्जाम्स में आई हुई है। इनकी जिस दिन फांसी लगा दी गई थी, जिस दिन ये शहीद हुए थे, उस दिन इंडिया में शहीद डे भी मनाया जाता है, ठीक है। ये जस्ट 23 इयर्स के थे जब इनको फांसी लगा दी गई थी। नेक्स्ट है चार्ल्स फेरर एंड्रयूज। तो जैसे सी आर दास थे, ये हैं सी एफ एंड्रयूज। इनको दीन बंधु बोला जाता है, उनको देश बंधु बोला जाता है। इसमें बहुत ही कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे कभी-कभी, सो जस्ट थोड़ा सा ध्यान देना। ये एक प्रीस्ट थे, अ, चर्च ऑफ इंग्लैंड के। ये काफ़ी क्लोज फ्रेंड बन गए रविंद्रनाथ टैगोर एंड महात्मा गांधी के, और इसलिए इंडिया इंडिपेंडेंस में इन्होंने कुछ-कुछ मदद की थी। ओके, नेक्स्ट है जयप्रकाश नारायण। इनको जेपी या लोकनायक के नाम से जाना जाता था। ये आस्क्ड क्वेश्चन है, कुछ-कुछ एग्जाम में आया हुआ है।
तो इसको इम्पॉर्टेंट मार्क कर लेना। इन्होंने इमरजेंसी के टाइम पे जब इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई थी तो उसके टाइम पे काफ़ी अपनी आवाज़ उठाई थी कि ये जो भी हो रहा है गलत हो रहा है या सही नहीं हो रहा करके, और बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले किया है इमरजेंसी को ख़त्म करने के लिए। सो ये भी एक पॉलिटिकल लीडर थे, सोशलिस्ट थे, एक्टिविस्ट थे इंडिपेंडेंस मूवमेंट में, और बिहार सारण में बॉर्न हुए थे। ज़्यादातर इनको इसीलिए जाना जाता है कि जो प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी थी उस टाइम पे उनके टुवर्ड मतलब एज अ ऑपोजिशन ये थे और इमरजेंसी हटाने के लिए काफ़ी प्रोटेस्ट किया था। नेक्स्ट है समुद्रगुप्त, जिनको नेपोलियन ऑफ इंडिया बोला जाता है। तो समुद्रगुप्त जो थे ये गुप्ता एम्परर जो चंद्रगुप्त वन थे उनके बेटे थे। इन्होंने अपना पॉलिटिकल एक्सपेंशन काफ़ी ज़्यादा किया। Historian A V Smith, V A Smith जो थे उन्होंने इनको नेपोलियन ऑफ इंडिया बोला बिकॉज इन्होंने काफ़ी ज़्यादा लड़ाइयाँ जीती थी, ठीक है। नेक्स्ट है कालिदास, इनको शेक्सपियर ऑफ इंडिया बोला गया है। तो इनको शेक्सपियर क्यों बोला जाता है? क्योंकि शेक्सपियर इंग्लिश के लिटरेचर के लिए काफ़ी जाने जाते हैं, उसी तरीके से ये इंडियन लिटरेचर के लिए कालिदास बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं। कालिदास संस्कृत लिटरेचर के लिए भी जाने जाते हैं। इनका सबसे प्रोमिनेंट वर्क जो है वो है अभिज्ञान शकुंतलम, ठीक है, अभिज्ञान शकुंतलम। नेक्स्ट है अमीर खुसरो, इनको वॉइस ऑफ इंडिया या पैरट ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, तूते Hind. So you must know this. इनका जो रियल नेम था वो अब्दुल हसन यामीन कुछ ये था, बड़ा सा नाम, ठीक है। और ये एक सूफ़ी सिंगर थे, पोएट थे और स्कॉलर थे इंडिया के। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, इनको फादर ऑफ कवाली से भी रिगार्ड किया जाता था क्योंकि ये कवाली के लिए भी जाने जाते थे। कवाली क्या है? एक डिवोशनल फॉर्म ऑफ सिंगिंग जो सूफ़ी गाया करते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ठीक है। So Amir Khusrau, parrot of India. Next है टीपू सुल्तान, इनको टाइगर ऑफ मैसूर बोला जाता है। जो भी इनको नाम पड़ा टाइगर ऑफ मैसूर, इसके पीछे एक कहानी ऐसे बताई जाती है कि टीपू सुल्तान अपने एक फ्रेंच फ्रेंड के साथ फॉरेस्ट में हंटिंग कर रहे थे, तब उनके सामने एक टाइगर आ जाता है। तो टाइगर जो होता है उस सोल्जर एंड उनको मारने के लिए आता है, तो उस टाइम पे उनका गन वर्क नहीं करता है और उनका डैगर जो होता है, डैगर मतलब एक छोटा सा ऐसा होता है चाकू टाइप का, वो भी ग्राउंड पे गिर जाता है और टाइगर उन पे कूद जाता है। तो उसके बाद वो अपने हाथों से ही मतलब टाइगर से फाइट करते हैं और उसको किल करते हैं। तो इस टाइप का स्टोरी है, तो इसी की वजह से इनका नाम पड़ा है टाइगर ऑफ मैसूर, ठीक है। नेक्स्ट है पंडित मदन मोहन मालवीय, इनको Mahamana and prince of beggar के नाम से जाना जाता है। महामान या महामाना ये जो टाइटल है ये रविन्द्रनाथ टैगोर ने इनको दिया था। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जो है बी एच यू, इसको इस्टेब्लिश करने के लिए इनका बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है।
अब नेक्स्ट हम देखने वाले हैं nickname of eminent sports person. तो अभी जितने भी हमने देखे वो थे वो सारे कहीं ना कहीं हिस्ट्री से रिलेटेड थे, राइट। अब जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड है और उनके भी कुछ निकनेम्स दिए हुए हैं, हम वो देखने वाले हैं। फर्स्ट इज मेजर ध्यानचंद, इनको द विजार्ड ऑफ हॉकी या द मैजिशियन ऑफ हॉकी के नाम से जाना जाता है। मेजर ध्यानचंद के नाम पे एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारा जो सबसे हाईएस्ट स्पोर्ट्स ऑनर है इंडिया का, उसका नाम भी रखा गया है रीनेम करके, ठीक है, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड। नेक्स्ट हम बात करते हैं पीटी उषा की। इनको पायोली एक्सप्रेस, गोल्डन गर्ल, उड़न परी और एशिया स्प्रिंट क्वीन के नाम से जाना जाता है। पीटी उषा कौन है? ये एथलेटिक्स की एक प्लेयर थी, अभी तो इन्होंने रिटायरमेंट ले ली है। केरला में ये बॉर्न हुई थी, इंडियन एथलेटिक्स से जुड़ी हुई है 1979 से, ठीक है। Queen of Indian track and field इसीलिए इनको बोला जाता है। सबसे पॉपुलर जो निकनेम है उनका वो यही है, पायोली एक्सप्रेस। बहुत सारे अवार्ड भी मिले हैं इनको, जैसे कि पद्मश्री अवार्ड और अर्जुना अवार्ड। अगला है मिल्खा सिंह, इनको फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है। ये सबको पता होगा क्योंकि मिल्खा सिंह वाली मूवी तो सबने ही देखी है। अगला है मैरी कॉम, इनको magnificent Mary and super mom के निकनेम से जाना जाता है। मैरी कॉम को भी बहुत सारे अवार्ड मिले हैं, जैसे कि पद्म विभूषण, पद्मश्री, पद्म भूषण, ये तीनों ही अवार्ड इनको मिले हैं। अर्जुना अवार्ड भी मिला है इनको बॉक्सिंग के लिए। ओलंपिक में भी इन्होंने मेडल जीता है। मिल्खा सिंह की तरह इनकी भी एक मूवी है, वो भी आपने देखा ही होगा। स्पोर्ट्स में तो ये है ही, राज्यसभा की भी ये मेंबर है। जो हमने पॉलिटी में पढ़ा था तो आपको मैंने बताया था ना कि कुछ ऐसे पर्सन रिप्रेजेंटेटिव लिए जाते हैं जो स्पोर्ट्स से, एक्टिंग से या किसी इस टाइप के फील्ड से एसोसिएटेड होते हैं। इसलिए आपने देखा होगा बहुत सारे कुछ कुछ एक्टर्स भी होते हैं जो आपको एज अ पॉलिटिशियन दिखेंगे, तो ये भी उसी तरीके से ही हैं। अगला है वीरेंद्र सहवाग, इनको वीरू, नवाब ऑफ नजाफगढ़, सुल्तान ऑफ मुल्तान के नाम से जाना जाता है। है कौन ये? क्रिकेटर है ना, तो इंडियन क्रिकेटर है ये। पहले खेलते थे, अब नहीं खेलते, लेकिन आई एम श्योर आप में से काफ़ी लोग इनको जानते होंगे। नेक्स्ट है लिएंडर पेस, इनको पॉकेट डायनामो के नाम से जाना जाता है। Leander Paes is a tennis player. तो नाम ऐसा पढ़ के कभी कंफ्यूज मत होना, ये एक इंडियन प्लेयर ही हैं और इनको भी बहुत सारे अवार्ड मिले हुए हैं। अर्जुना अवार्ड मिला है लॉन्ग टेनिस के लिए, पद्मश्री, पद्म विभूषण, ये सारे अवार्ड इनको मिले हुए हैं। डेविस कप इन्होंने जीता है और इनको one of the greatest tennis player माना जाता है इंडिया का। 1996 के समर ओलंपिक्स में भी इनको मेडल मिला हुआ है। अगला है सौरव गांगुली, ये भी क्रिकेटर हैं। इनको prince of Kolkata and Bengal tiger के नाम से जाना जाता है। तो कुछ कुछ तो मैंने आपको बता दिया था जब हम स्पोर्ट्स वाला एक सेशन कर रहे थे ऑल अबाउट स्पोर्ट्स, तो उसमें भी मैंने कुछ कुछ निकनेम्स आपको बताए थे, बट उसमें ऐसे प्रॉपर रिटर्न फॉर्म में नहीं था, तो इसलिए जब आज हम निकनेम का सेशन कर ही रहे थे तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया, ठीक है। अगला है विश्वनाथन आनंद, ये कौन है? चेस प्लेयर है। इनको लाइटनिंग किड या विशी के नाम से जाना जाता है।
ये पांच बार वर्ल्ड चैम्पियनशिप जो होती है चेस की वो जीते हैं। इनको ग्रैंड मास्टर भी बोला जाता है। इनको भी चेस ऑस्कर मिला हुआ है, पद्मश्री, अर्जुना अवार्ड, पद्म विभूषण, ये सारे अवार्ड मिले हुए हैं। अगला है राहुल द्रविड़, ये भी क्रिकेटर हैं। इनको द वॉल या जामी के नाम से बुलाया जाता है। हरभजन सिंह अगेन क्रिकेटर, इनको द टर्बनेटर बोला जाता है बिकॉज ये टर्बन पहनते हैं, पंजाबी है ना, ओके, तो द टर्बनेटर। नेक्स्ट है माइकल फिलिप्स, इनको फ्लाइंग फिश के नाम से जाना जाता है। इनको one of the most successful and most decorate Olympian माना जाता है क्योंकि इन्होंने टोटल 28 मेडल जीते हैं। 2016 का जो समर ओलंपिक्स हुआ था उसमें इन्होंने बहुत सारे मेडल जीते हैं। इनको फ्लाइंग फिश और साथ में गोट के नाम से भी जाना जाता है। गोट होता है ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम और मिस्टर स्विमिंग, सुपरमैन, ऐसे ऐसे नाम से भी जाना जाता है। सबसे इम्पॉर्टेंट यही इनका निकनेम है, ठीक है। पर ये इंडिया के नहीं है, ये आपको पता होना चाहिए, ये यूनाइटेड स्टेट्स के हैं, ठीक है, बाल्टीमोर के। बाकी सारे प्लेयर इंडिया के ही हैं, ठीक है। सचिन तेंदुलकर क्रिकेटर हैं, सुनील गावस्कर क्रिकेटर है, कपिल देव भी क्रिकेटर है, एम एस धोनी भी क्रिकेटर है और अनिल कुंबले भी क्रिकेटर हैं। तो ये सारे के सारे क्रिकेटर ही हैं, ठीक है। इनको सचिन तेंदुलकर को गॉड ऑफ क्रिकेट बोला जाता है और मास्टर ब्लास्टर बोला जाता है। इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन भी रह चुके हैं और इनको भी भारत रत्न जैसे और पद्म विभूषण, पद्मश्री ऐसे अवार्ड्स मिला हुआ है, ठीक है। सुनील गावस्कर को लिटिल मास्टर और सनी के नाम से जाना जाता है। कपिल देव को Haryana hurricane. M S Dhoni, Mahendra Singh Dhoni को माही या एम एस के नाम से जाना जाता है। इनके ऊपर भी मूवी है, इनके ऊपर भी मूवी है। एंड अनिल कुंबले को जम्बो के नाम से जाना जाता है। ज़्यादा आप यहाँ पे क्रिकेटर्स ही क्यों देख रहे हो, बिकॉज क्रिकेट को बहुत ज़्यादा अडोर किया जाता है इंडिया में as compare to other sports. नहीं तो बाकी भी आप देखोगे जैसे एथलेटिक इवेंट्स हो गए या ओलंपिक में, तो उसमें भी लोग अच्छा परफॉर्म करते ही हैं, लेकिन क्रिकेट को ज़्यादा कहीं ना कहीं माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ नहीं लिखी है, अभी रिसेंट ही है वो, सबको पता ही होगा, आई डोंट थिंक सो बताने की ज़रूरत भी है, बट फिर भी मैं एक बार मेंशन कर देती हूँ। नीरज चोपड़ा यहाँ पे नहीं मैं लिखा हुआ, उनको गोल्डन बॉय ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। नीरज चोपड़ा के नाम पे एक स्टेडियम भी रीनेम हुआ है। उनके नाम के या उनको एक तरीके से ऑनर देने के लिए जैवलिन डे भी मन रहा है, जिस दिन उन्होंने अपना गोल्ड मेडल जीता था। तो स्पोर्ट्स की यहाँ बात चल रही थी तो मेरे को एकदम से याद आ गया वो चीज़, तो उसको आप एक बार लिख लेना, ठीक है। अब कुछ मिसलेनियस पोर्शन करेंगे, मतलब मैं इसको किसी कैटेगरी के अंदर नहीं डाल पा रही थी। जैसे स्टार्टिंग में हमने सारे निकनेम किए थे जो कहीं ना कहीं हिस्ट्री से रिलेटेड थे, और फिर हमने किए कुछ स्पोर्ट्स पर्सनालिटीज़ के। अभी थोड़े मिसलेनियस वाले हैं लेकिन ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इसमें से देखो ये वाला एग्जाम में आया हुआ है। So first is Maid of Orleans, ये बोला जाता है जोएन ऑफ आर्क को, ये इनका रियल नेम है।
और ये Join द मेड के नाम से जानी जाती थी। उसके बाद इनको द मेड ऑफ ऑर्लिन के नाम से निकनेम इनका दिया गया। She was a saint of Roman Catholic Church. ऐसा माना जाता है she was acting under a divine guidance and जिसकी वजह से फ्रेंच आर्मी जो थी उसको जीत मिली थी ऑर्लियंस में, इसलिए मेड ऑफ ऑर्लियंस इनको नाम दिया गया। नेक्स्ट है man of blood and iron, ये बोला जाता है ऑटो वैन बिस्मार्क को। तो ये ऑटो वैन बिस्मार्क जो है ये चांसलर थे जर्मनी के, इनको आयरन चांसलर के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। नेक्स्ट है फ्यूरर, जो अडोल्फ हिटलर का निकनेम था। हिटलर के बारे में सबको पता है कौन थे ये, जर्मनी के एक पॉलिटिशियन थे, बाद में एक तरीके के डिक्टेटर बन के सामने आए और इनकी वजह से काफ़ी ज़्यादा वॉर हुई। नेक्स्ट है लेडी विद लैम्प, जो फ्लोरेंस नाइटिंगेल को बोला जाता है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल के बारे में आपको पता होना चाहिए बिकॉज आप इनके नाम पे ओथ भी लेते हो जब आप एक नर्स बनते हो। So it is believed that she was the founder of modern nursing. जब क्रिमियन वॉर चल रहा था उस टाइम पे इन्होंने काफ़ी ज़्यादा नर्सेस को ट्रेन किया था और अच्छे से मैनेज किया था। वहाँ पे जो भी वाउंडेड सोल्जर्स थे उनकी काफ़ी अच्छे तरीके से केयर की थी, ठीक है। इनको बहुत सारे अवार्ड भी मिले जैसे कि रॉयल रेड क्रॉस अवार्ड, उसके बाद lady of grace award, order of Saint John's, order of merit, ऐसे करके बहुत सारे अवार्ड मिले हैं। उसके बाद है स्पैरो। स्पैरो के नाम से जाने जाते थे ये मेजर जनरल रजनीधर सिंह। ये इंडियन आर्मी के एक ऑफिसर थे, दो बार लोकसभा के मेंबर भी रहे हैं इंडियन पार्लियामेंट में और इनका निकनेम है स्पैरो। 1994 में इनकी डेथ हो गई थी और काफ़ी सारे बैटल या वॉर में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया है, जैसे कि वर्ल्ड वॉर टू और इंडिया और पाकिस्तान का जो वॉर हुआ था 1947 में और 1965 में, दोनों में, और इनको महावीर चक्र भी मिला हुआ है। नेक्स्ट इज सुपर कैट और इस नाम से जाने जाते हैं क्लाइव लॉयड। क्लाइव लॉयड जो है ये क्रिकेट प्लेयर है, वेस्ट इंडीज़ के लिए इन्होंने खेला हुआ है। अगला है बार्ड ऑफ एवॉन और इस नाम से जाने जाते हैं विलियम शेक्सपियर। इनके बारे में हमने पीछे ही बात की। Next is little corporal and man of destiny. Napoleon Bonaparte जो है उनको इस निकनेम से जाना जाता है और ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में आया था। नेक्स्ट, अभी जैसे मैंने आगे ही आपको बताया ना नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, यहाँ कंफ्यूजन होती है, तो स्वर कोकिला जो है वो लता मंगेशकर को बोला जाता है। अच्छा, नेपोलियन बोनापार्ट कौन थे? ये एक फ्रेंच मिलिट्री जनरल थे, ठीक है, और फर्स्ट एम्परर ऑफ फ्रांस भी थे। इनको one of the greatest military leader माना जाता है। इन्होंने अपनी मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ही अच्छी तरीके से रेवोल्यूशनाइज्ड किया, ट्रेनिंग दी, उनको स्पॉन्सर किया, एजुकेशन वगैरह प्रोवाइड की, ठीक है, ये सारे काम उन्होंने किया अपने मिलिट्री के लिए। और फ्रेंच रेवोल्यूशन का जो टाइम चल रहा था, फ्रेंच रेवोल्यूशन ये क्यों भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके सिक्स के क्लास के या सेवन्थ के क्लास के हिस्ट्री बुक में फ्रेंच रेवोल्यूशन के बारे में काफ़ी चीज़ें बताई भी हुई है, ठीक है, तो वहाँ पे भी आपने ये नाम पक्का पढ़ा ही होगा।
फर्स्ट कौंसुल ऑफ फ्रांस भी रहे हैं और फर्स्ट एम्परर ऑफ फ्रांस भी रहे हैं। And last is Dhundiraj Govind Phalke, और इनके नाम पे अवार्ड दिया जाता है ना, दादा साहब फाल्के अवार्ड, तो वही है ये, ठीक है। इनका पूरा नाम ये है और ये इनका निकनेम है या एक तरीके से प्यार से लोग जो भी उनको बुलाते हैं। ये थे कौन? इनको फादर ऑफ इंडियन सिनेमा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये थोड़ा यहाँ पे उल्टा हो गया, इसको यहाँ लिखना चाहिए था, इसको यहाँ लिखना चाहिए था मुझे। The father of Indian cinema. Producer रहे हैं, डायरेक्टर रहे हैं, स्क्रीन राइटर रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा फिल्म इंडस्ट्री में इन्होंने अपना कंट्रीब्यूट किया है। और जो पहली मूवी थी राजा हरीश चंद्र, वो भी इन्होंने ही, इन्हीं की डेब्यू मूवी थी, तो इसीलिए इनके नाम पे ये जो अवार्ड दिया जाता है वो बहुत ही प्रेस्टीजियस माना जाता है फिल्म इंडस्ट्री में। Now before ending this session मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि निकनेम ऐसा एक टॉपिक है जहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें ऑफिशियल नहीं होती है। स्पेशली अगर हम क्रिकेटर्स का देखेंगे तो आप बहुत जगह देखोगे विराट कोहली को जो चीकू बुलाया जाता है प्यार से, वो सारी चीज़ें भी आपको मेंशन दिखेंगी बुक्स में या कहीं पे भी आप पढ़ोगे किसी वेबसाइट से, कहीं कहीं पे आपको ये नहीं मिलेंगी। और ऐसे अगर आप देखते जाओगे तो बहुत सारे एक्टर हैं, सिंगर हैं, उनको भी कुछ ना कुछ निकनेम दिया जाता है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी कि सबसे पहले जो मैंने आ-, आगे आपको पढ़ाया है वो इसलिए पढ़ाया है क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जितना भी वो फ्रीडम फाइटर वाले या पॉलिटिशियन वाले जो पोर्शन है स्टार्टिंग में मैंने करवाया है, उसको पहले अच्छे से याद कर लेना, उसके बाद इन सब पे आना, और ये भी सारा कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आपको अगर आगे और करना है तो करना। So thank you so much for watching. I really hope you enjoy this session. आप जस्ट इसको वन टाइम अपने एक बार स्टडी नोट से रिवाइज कर लेना, एंड आपको इसका टेस्ट भी मिल जाएगा टेस्ट सेक्शन में। So whenever you feel like कि हाँ मेरा ये टॉपिक अच्छे से याद हो गया है तो आप इसका टेस्ट भी दे देना, ठीक है।